A very good afternoon to all students. Last हमारे वीडियो में आपने पढ़ा कि प्राकृतिक तंतु क्या होते हैं, उनकी पहचान कैसे की जा सकती है और कौन-कौन से मेथड्स हैं जिनसे हम पता लगा सकते हैं कि पर्टिकुलर जो तंतु है वो कौन सा तंतु है, किस प्रकार की कैटेगराइजेशन हमने किया हुआ है तंतुओं का और कैसे उस कैटेगरी को डिफाइन करता है वो तंतु, कैसे पता चलता है कि पर्टिकुलर तंतु पर्टिकुलर कैटेगरी का है। तो जैसे हमने पहले भी पढ़ा है कि तंतु जो बेसिकली होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, एक होते हैं मानव निर्मित तंतु और एक होते हैं प्राकृतिक तंतु। तो आज हम बात करेंगे प्राकृतिक तंतुओं की। प्राकृतिक तंतुओं को भी आगे जाकर तीन भागों में विभाजित किया जाता है। वो किस प्रकार से किया जाता है? जैसे वानस्पतिक तंतु, जो कि नाम से ही आपको जाहिर हो रहा है, नाम से ही पता चल रहा है कि वानस्पतिक तंतु मतलब वनस्पतियों से, पेड़, पत्तों, फूल या फिर तनों, इन सबसे प्राप्त होने वाले तंतु, ये सब किसके अंतर्गत आते हैं? वानस्पतिक तंतुओं के। नेक्स्ट जो कैटेगरी है वो है जांत्विक तंतु। जांत्विक तंतु जो नाम से ही आपको पता चल रहा है, जंतु, अर्थात जिनका ओरिजिन जंतु है, मतलब जो जंतुओं से प्राप्त किए जाते हैं उन्हें हम कहते हैं जांत्विक तंतु। अगली कैटेगरी है खनिज तंतु। खनिज तंतु जो खनिजों से प्राप्त किए जाते हैं, मतलब जब खुदाई होती है उनके जो खनिज निकलते हैं उनसे जो तंतु बनाए जाते हैं वो आपके खनिज तंतु कहलाते हैं। आज हम जो बात करेंगे वो हम करेंगे वानस्पतिक तंतुओं या फिर सेलुलोजिक तंतुओं के बारे में। अब इन्हें सेलुलोजिक तंतु क्यों कहा जाता है इसको भी थोड़ा सा समझ लेते हैं। जैसे कि आपको पता है कि जो पेड़ पौधे ये सब बने होते हैं ये सेल्यूलोज के बने हुए होते हैं, तो जो उनसे तंतु प्राप्त होंगे वो नेचुरली सेल्यूलोजिक तंतु हो जाएंगे क्योंकि उनमें सेल्यूलोज पाया जाएगा। तो इस तरीके से ये जो कैटेगरी है वानस्पतिक तंतुओं की, ये सेल्यूलोजिक तंतुओं की कैटेगरी है। इसमें भी कुछ फर्दर हमने डिवीज़न किए हुए हैं, जैसे बीज वाले तंतु, तने से प्राप्त होने वाले तंतु, पत्तियों से प्राप्त होने वाले या अन्य तंतु। तो उनका बेसिकली यह है कि उनका जो ओरिजिन है वो पेड़ के किस भाग से होता है, इससे ये उनकी कैटेगरी डिसाइड हो जाती है। अब देखिए कैसे, जैसे कपास, कपास आपको पता है वो बीज वाला तंतु है क्योंकि जो कपास का पेड़ है उसमें फूल लगता है, फूल के अंदर जो कपास होता है इसके अंदर जो फूल खिलता है इसके अंदर छोटे-छोटे बीज भी पाए जाते हैं, तो इसको बीजों को अलग किया जाता है, उसके बाद आपकी फर्दर प्रोसेस के बाद कपास से कपास तंतु प्राप्त होता है। इसी प्रकार तने से प्राप्त होने वाले तंतु जैसे लिनन है, जूट है, ये सब क्या होते हैं, जो पौधे का तने वाला पार्ट होता है उससे प्राप्त होते हैं, तो इन्हें तने से प्राप्त होने वाले तंतु कहते हैं। इसी प्रकार पत्ती से प्राप्त, अर्थात जो पेड़ों में पत्तियां लगी होती हैं उनको फर्दर प्रोसेस करके जो तंतु निकाले जाते हैं उन्हें पत्तियों से प्राप्त होने वाले तंतु कहते हैं। जैसे अबाका, सिसल, ठीक है, पाइना, ये सब जो तंतु हैं ये पत्तियों से प्राप्त होते हैं।
अन्य तंतु, इसका मतलब है कि मॉसेस हैं या जड़ों से प्राप्त होने वाले तंतु हैं, अन्य पार्ट से प्राप्त होने वाले हैं, इनको हम अन्य तंतुओं की कैटेगरी में डालते हैं। इसमें एक एग्जाम्पल स्पेनिश मॉस है, सेकेटन है। ये वो हैं जिनके बारे में हम चर्चा करेंगे। इसके अलावा भी कई तंतु हो सकते हैं, पर हमारे जो आपके जो होम साइंस में हम लोग एम होम साइंस के सब्जेक्ट में जो पढ़ा रहे हैं वो इन्हीं तंतुओं के बारे में चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं हमारे प्राकृतिक तंतु, प्राकृतिक सेल्यूलोजिक तंतु कपास की। पहले बात करते हैं इसकी निर्माण प्रक्रिया की। निर्माण प्रक्रिया मतलब कि कैसे कैसे किन किन प्रक्रियाओं से होकर इसको गुजरना पड़ता है, किस प्रकार से तंतु की फाइनल जो हमें तंतु मिलता है उसकी प्राप्ति होती है। तो इसी क्रम में सबसे पहले हम खेती की बात करते हैं कि किस तरह से कपास उगाया जाता है, कैसा इसका पेड़ होता है, किस प्रकार का इसको मौसम चाहिए। तो जो कपास का पेड़ है उसको जब बोए बोने का समय वो जो है वो डिसाइडेड है मार्च और अप्रैल के बीच में। इसके बाद एक गर्म वातावरण की और नॉर्मल मॉडरेट बारिश की इसके लिए ज़रूरत होती है। तो जब हम इसको मार्च अप्रैल के बीच में बोते हैं तो जून के माह तक इसमें फूल आ जाते हैं, जो कि वाइटिश होते हैं, क्रीमिश वाइटिश या लाइट येलो कलर के, पीले रंग के होते हैं। और अगस्त के माह में या तो स्टार्टिंग में या एंड तक फूल अपना प्रॉपर अपनी जो स्टेज है, परिपक्व अवस्था उसमें आ जाता है। तो इस प्रकार से ये इसकी जो खेती है वो आ, होती है। अब जब फूल तैयार हो जाता है, प्रॉपर मैच्योर अवस्था में आ जाता है, तो इसके बाद उनकी कटाई की जाती है। तो इसमें क्या करा जाता है कि जो पेड़ है उससे कोई कहते हैं इनको, जो बन जाता है फाइनल फूल जो होता है कपास का, तो उन कोयों को निकाल लिया जाता है या जो गिर गए होते हैं उन्हें कलेक्ट कर लिया जाता है। उसके बाद इनके जो मैंने पहले भी बताया था, इनके फूल के अंदर छोटे-छोटे बीज होते हैं, जिनको निकालने के लिए ताकि एक कंटिन्यू हमको एक रेशा मिल सके, एक फाइबर मिल सके, उसके लिए हम उन्हें कारखानों में भेज देते हैं ताकि जो उनके बीज हैं, बिनौले हैं, उनको उससे अलग कर दिया जाए। अब जो ये बिनौले निकालने की ये भी एक प्रॉपर प्रोसेस होती है। इसमें क्या किया जाता है कि सूखे हुए जो फूल हैं उनको जब आपने इकट्ठा कर लिया है तो उसके बाद इनको एक मशीन में डालकर इनके बिनौलों को निकाला जाता है। और जो इसमें गंदगी आ जाती है, ऑब्वियस है कि क्योंकि कुछ फूल गिरे होते हैं और एक प्रोसेस हो रही है जो जिसमें कि हम बिनौले निकाल रहे हैं, उसमें भी कुछ कुछ गंदगी, धूल, मिट्टी इसमें आ जाती है। तो इसकी सफाई कर देने के बाद इनको एक गांठ बांध के एक जगह रख दिया जाता है और फिर एक कलेक्शन पार्ट होता है, एक कलेक्ट किए जाते हैं एक जगह पे, उसके बाद आगे की प्रोसेस के लिए मिलों में भेज दिया जाता है। अब बात करते हैं कपास तंतु की संरचना की। जैसे कि आप देख सकते हैं इस पिक्चर में कि जब तंतु को लंबवत काटा जाता है तो वो किस प्रकार का दिखाई देता है। आप इसमें एक घुमाव देख रहे होंगे जो रिबन के समान दिख रहा है तंतु और उसमें घुमाव है। ये इसकी नेचुरल ऐंठन होती है जिन्हें कॉन्वोल्यूशन कहते हैं।
तो इसकी वजह से क्या होता है, ये ऐंठन की वजह से ये थोड़ा लहरदार सा दिखाई देता है या रिबन के समान दिखाई देता है। इसके बाद अनुप्रस्थ काट की बात करते हैं तो उसमें आपको चार उसके पार्ट विजिबल दिखाई देते हैं। सबसे outer part is cuticle, then primary wall, then secondary wall and the inner most part is a lumen. तो ये चार इसके पार्ट होते हैं। अब बात करते हैं तंतु की विशेषताओं की। जैसे आपने देखा होगा जब आप कोई कॉटन का प्योर कॉटन और जिसमें कोई परिसज्जा ना हुई हो, मीन्स की बिल्कुल रॉ कॉटन जो है वो कैसा दिखाई देता है, वो जो आपका तंतु है इसी के कलर और इसी के गुण पे डिपेंड करता है। तो जो कपास तंतु का ओरिजिनल कलर है वो क्रीम वाइटिश वाइटिश क्रीम होता है, मीन्स क्रीम सफ़ेद कलर का होता है और कभी कभी लाइटली लाइट येलो भी होता है। तो ये इसका बेसिक कलर है कि रॉ कलर है, इसमें कोई भी अभी परिसज्जा नहीं हुई है, वो कलर आपका ये होता है। चमक की बात करते हैं तो क्योंकि इसकी जो तंतु की आउटर लेयर होती है वो काफ़ी खुरदुरी होती है, क्योंकि आपको ये मैं पहले भी बता चुकी हूँ जब हम तंतुओं की प्रॉपर्टीज़ पढ़ रहे थे कि जो तंतु की जो आउटर लेयर है, जिस तंतु की आउटर लेयर चिकनी होगी वो शाइनी होगा, चमकदार होगा, और जिसकी आउटर लेयर खुरदुरी या फिर अनइवन होगी वो जो है वो उसका जो लश्चर होगा उसमें नहीं होगा, अर्थात वो चमक वाला तंतु नहीं होगा। तो जो कपास है वो नहीं चमक वाला तंतु है, क्योंकि इसके तंतु की आउटर लेयर जो होती है वो बहुत खुरदुरी होती है। अब खुरदुरी होने से क्या रीज़न है कि वो चमक नहीं होती, क्योंकि वो जो प्रकाश का परावर्तन है वो उतनी अच्छी तरीके से नहीं होता जितने कि जो एक प्लेन सरफेस वाले तंतु से होता है। इससे क्या होता है कि जो चमक है वो तंतु में नहीं आती है। लंबाई की बात करें तो बहुत ज़्यादा लंबा तंतु नहीं होता है। आ, वैसे नेचुरल जो सेलुलोजिक तंतु हैं वो ज़्यादा लंबाई के नहीं होते हैं, कम लंबाई के होते हैं। डेढ़ से दो इंच नॉर्मली लंबाई होती है और मिनिमम आधे इंच की भी होती है, जो डिपेंड करता है आपकी पूरी प्रोसेस पे। तंतु के व्यास की बात करें तो 16 से 20 माइक्रोन इसकी मोटाई होती है। मजबूती में थ्री से 4.9 ग्राम पर डेनियर इसकी मजबूती है और भीगे हुए तंतु की 3.3 से 6.4, मतलब है कि भीगा हुआ तंतु ज़्यादा मजबूत होता है रादर देन एक सूखे हुए तंतु के कंपैरेटिवली। विशिष्ट गुरुत्व जो है इसका 1.54 है। ये क्वेश्चंस काफ़ी आते हैं, ये ऑब्जेक्टिव में भी बहुत इंपॉर्टेंट है। विशिष्ट गुरुत्व पूछा जाता है और ये क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं कि तंतु भीगा हुआ ज़्यादा मजबूत होता है या शुष्क अवस्था में ज़्यादा मजबूत होता है, तो इनको आप थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। इसके अलावा लोचमयता जो है ये इसमें बहुत कम लोचमयता होती है, अर्थात बहुत आसानी से मुड़ जाता है और उसका वापस अपनी अवस्था में जाना बिल्कुल मुश्किल होता है, क्योंकि आपने अक्सर देखा होगा कि जो कपास से बने हुए वस्त्र होते हैं या मतलब जो कॉटन फैब्रिक होता है उसको अक्सर ही बिना आयरन के आप नहीं पहन सकते हैं, उसमें प्रेस करना बहुत ज़रूरी होता है। तो इसके बाद बात करते हैं प्रतिस्कंदता, जो कि बहुत कम होती है। आयामी स्थिरता बहुत अच्छी होती है इसकी, आ, क्योंकि ये जो कपास का तंतु है ये अपनी अवस्था में जिस भी अवस्था में डाल दिया जाए उसी में बना रहता है, अर्थात आयामी स्थिरता उतनी अच्छी होती है इसकी। और जब फर्स्ट इसको वॉश करते हैं तो अक्सर ये सिकुड़ते हैं कपड़े, अगर कॉटन का आपका वो है। तो ऊष्मा का प्रभाव मध्यम तक ऊष्मा सहन कर सकता है और उसके बाद अगर ज़्यादा इसको हीट दी जाएगी तो ये फिर सिकुड़ कर जलने लगता है। अब बात करते हैं ऊष्मा एवं विद्युत चालकता की। जैसा आपको पता है गर्मियों के मौसम में कॉटन के वस्त्र बहुत अच्छे माने जाते हैं। That means कि ये बहुत अच्छे ऊष्मा के चालक होते हैं, क्योंकि जो वस्त्र अच्छा चालक होगा वो हीट को बाहर ट्रांसफ़र करेगा, इससे आपकी बॉडी को गर्मी कम लगेगी। इसीलिए कहा जाता है कि गर्मियों के मौसम में या फिर जो इनफैक्ट बरसात के मौसम में भी आपके कॉटन के वस्त्र आपको बहुत ज़्यादा सुकून देते हैं, बहुत ज़्यादा आरामदायक होते हैं। कीट प्रतिरोधकता की बात करते हैं तो इसमें फफूंदी बहुत जल्दी लग जाती है और लेकिन कीट वगैरह जो होते हैं इसको नहीं नुकसान पहुंचाते, तो कीट प्रतिरोधक होता है। और अगर बहुत ज़्यादा माड़ चढ़ा है, बहुत ज़्यादा स्टार्च है इसमें, तो इसको सिल्वर फिश लगने का खतरा होता है। वातावरणीय प्रभाव में बहुत ज़्यादा धूप में आप इनको नहीं रखना चाहिए, इनके ख़राब होने का, इनके कलर उड़ने का, कलर ख़राब होने का डर रहता है। और जहाँ तक बात करते हैं केमिकल्स का, तो अगर सांद्र खनिज अम्ल है जैसे एच सी एल है या फिर सल्फ्यूरिक अम्ल एच टू एस ओ फोर, इनके प्रभाव से कमज़ोर हो जाता है और उसमें घुल जाता है इनफैक्ट, और अंततः ख़राब हो जाता है। बहुत अच्छी अवशोषकता होती है इनकी, पसीने को बहुत अच्छे से आपके एब्जॉर्ब करते हैं, इसलिए आपकी गर्मी को बहुत अच्छे से आ, कम करते हैं, आपकी बॉडी को ड्राई रखते हैं, इसलिए इनको पहनना गर्मी और बरसात दोनों ही मौसम में बहुत अच्छा रहता है। और उपयोग सारे आपने देखे हैं आजकल रोज़मर्रा के पहनने वाले कपड़े हैं, घरेलू सामान जैसे पर्दे, गलीचे, तौलिए, तौलियों में बहुत अच्छा यूज़ होता है इनका, क्योंकि तौलिए का काम भी एब्जॉर्ब करना है वाटर, तो ऐसा फैब्रिक लिया जाता है जो अच्छे से एब्जॉर्ब कर सके। तो cotton is the best fabric for this purpose. And इसके अलावा इनके साथ मिश्र मीन्स जब ब्लैंड फैब्रिक बनता है तो ब्लैंड करके भी इनके साथ बहुत तरीके के अच्छे वस्त्र बनाए जाते हैं। काफ़ी यूज़ है इसका, कीमती होता है और बहुत सारी परिसज्जाएँ हो जाती हैं इस तंतु में। तो इस प्रकार से ये सब आपका था कपास के बारे में, जो कि एक आपका नेचुरल सेलुलोजिक तंतु है। आज के इस लेक्चर में हम बस इतना ही पढ़ेंगे। अगले लेक्चर में हम दो अन्य तंतुओं के बारे में पढ़ेंगे जो कि प्राकृतिक सेलुलोजिक तंतु हैं। तो इस लेक्चर में इतना ही, धन्यवाद।